नमस्कार, आपके डॉक्टर ने इकोकार्डियोग्राम किया है और उसमें जो है आपका डायग्नोसिस बना है Aortic Valve Disease का। तो Aortic Valve Disease जो है एओर्टिक स्टेनोसिस भी हो सकता है जिसमें वाल्व सिकुड़ गया है, या फिर एओर्टिक रिगर्जिटेशन हो सकता है जिसमें वाल्व में लीकेज है, या फिर इन दोनों के वेरिंग अमाउंट्स ऑफ कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। आपको सिम्टम है, आपको चेस्ट पेन है, या फिर जो है सांस लेने में दिक्कत है, या फिर एसिम्टोमेटिक डिजीज़ भी हो सकती है जहाँ पे वाल्व बहुत ज़्यादा डिजीज्ड है लेकिन सिम्टम आपको नहीं हो रहे। तो ऐसे वाल्व जो पूरी तरह से ख़राब हो गए हैं उनको जो है वाल्व रिप्लेसमेंट की ज़रूरत होती है। आपको Aortic Valve Replacement की यहाँ ज़रूरत होगी। Aortic Valve Replacement, अ, अ, बहुत अच्छा ऑपरेशन है, मिलियंस ऑफ लोगों का जो है होता है, अ, और इसके आउटकम्स भी बहुत अच्छे हैं। अ, 98.5 टू 99% आप अच्छे आउटकम्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Long term survival as well as short term survival बहुत अच्छा है। अ, वाल्व को रिप्लेस करने के लिए जो है मेटल का वाल्व या फिर टिश्यू वाल्व, ये दो ऑप्शन हैं जो कि चूज़ किए जा सकते हैं। आपके डॉक्टर आपसे जो है डिस्कस करेंगे कि आपको मेटल का वाल्व सूट करेगा या टिश्यू का वाल्व, और इसमें आपका डिसीजन भी इंपॉर्टेंट होगा कि आप जो है मेटल का वाल्व चाहेंगे या टिश्यू वाल्व चाहेंगे। मेटल के वाल्व में, अ, ब्लड थिनर्स, अ, जो होते हैं वो लेने की ज़रूरत पड़ती है लाइफ लॉन्ग। बायोलॉजिकल वाल्व या टिश्यू वाल्व में जो है ब्लड थिनर्स लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उनका एक ड्यूरेबिलिटी वाला इशू होता है। जनरली जो है जो एल्डरली पेशेंट्स होते हैं, जो ओल्ड एज वाले पेशेंट हैं, 55 एंड प्लस एज ग्रुप है, वहाँ टिश्यू वाल्व रिकमेंडेड होता है, और जो यंगर पेशेंट्स होते हैं उनमें मेटल का वाल्व रिकमेंडेड होता है, क्योंकि मेटल का वाल्व ड्यूरेबिलिटी बहुत अच्छी होती है, लाइफ लॉन्ग चलता है। इवन दो ब्लड थिनर लेना पड़ता है साथ में, लेकिन ड्यूरेबिलिटी अच्छी होती है। टिश्यू के वाल्व में आपको ब्लड थिनर नहीं लेना है, ड्यूरेबिलिटी रिलेटिवली रीजनेबल होती है। अगर 60 साल से ऊपर के व्यक्तियों में लगाया जाए तो अगले 15-20 साल तक अच्छा चलता है। नमस्कार।